लोगों का खून चुछा रिश्वतें काईन, तुम समाजवाद और देश की नाम पर करो इनको समाजवाद, हमारे देश में समाजवाद कहा है? हमारे देश में तो अफसरवाद है, जाजपादवाद है, कुरसीवाद है अरे समाज वाद तो तब आएगा जब आप अपने वोट की ताकत मैसूस करेंगे ये जो वोट है ना ये कागस का टुकड़ा नहीं है कि डब्बे में डाला और चल दिये ये वोट तुमारे परिवार तुमारे देश उसकी उनती की परची है ये तो दो धारी तलवार है जो दोने तरफ से काटती है ठीक जगा पड़े तो देश खुशाल और गलत जगा पड़े तो देश का सत्यानाश अरे भाईयो हम तो आपसे एक सवाल पूछते हैं जब आप अपनी बहन या बिटिया की शादी तैय करते हैं तो पहले अच्छा लड़का ढूलते हैं अच्छा खांदान देखते हैं उसके गुन और अब गुन देखते हैं तब जाकर कन्या की शादी करते हैं वोट भी तो तुमारी बहन और बिटिया है ना उसको किसी को भी उठा कर दे देते हो अरे भाई ये वोट तो भरो से मंद और इमानदार को देना चाहिए मगर आप लोग क्या करते हैं बेशते हैं आपना वोट वोट का ब्लैक मार्किट करते हैं जिसने जादा पैसे दिया उसे दे दिया वोट तो ऐसे बाढ़ते हो जैसे वोट सड़क पर मिलता है कभी किसी दोस को दे दिया कभी अपनी जाद वाले को दे दिया और कभी बेश दिया अरे हम तो कहते हैं जो वोट बेशता है वो भी बहिमान है जो वोट खरिदता है वो भी बहिमान है तो फिर किस मूँ से हमें बहिमान कहते हो हां अरे अगर बहिमान लोग सरकार बनाएंगे तो सरकार तो बहिमान बनेगी ही तो फिर चिलाते काई को कि डाउन डाउन मुर्दाबाद जिस दिन तुम वोड खरीदने वालों को अपनी चौकट से दक्का मार कर बाहर निकाल दोगे उस दिन ये सब कुछ ठीक हो जाएगा अब देखो हमारे इन उपमक मंतरियों को इन बहिमानों को किसने बेजा ये आपी की रोगों के बेजो है न अब ये बहिमानी नहीं करेंगे तो क्या करेंगे आज से पांस साल बाद जब इनको इलेक्शन लड़ना पड़ेगा तो ये पैसा कहां से लाएंगे अरे यहीं से तो लाएंगे न अरे बोलिए बोलिए आप कहते हैं कि हमने रिश्वत ली है बहिमानी की है अरे हम कहते हैं हमने रिश्वत खाई है कोई कहता है बारा करोड कोई कहता है पंदरा करोड कोई सोला आप जानते हमने कितना कमाया है बासट करोड बासट करोड साट और दो हाँ अरे जा सोचिये तो सही अगर छे मेने में हमने बासट करोड रुपया कमाया है तो हमसे पहले इतने लोगों ने इतने सालों में कितने क के सब्स् должно के रोड़ कमाये हूंगे हैं हिसाब लगा सकते आप अरे जब और जब आप हमारा इसाब नहीं लगा सके तुम लोगे सब्स हमें ठाइब यह रूपया यह पैसा कमाने का तरीका कौंसे रास्ते से होता है बैमानी का पैसा किस रास्ते से कमा जाता ही अब हमें पता चल चुका है आप लोग कहते हैं कि हम बैमान हैं हाँ आप क्या कहते हैं कोई कहता हैं इमानदारी के परगंबर है मगर हम क्या हैं हम बैमान हैं हम भी जानते हैं आप भी जानते हैं यह नहीं बोलेंगे सुन लिए आप लोगों ने क्योंकि हम इनका कच्छा चिठा जानते हैं ना इनका बांद आप फोड़ सकते हैं इसलिए तो हम इन बैमानों के मुख्या बन गएं पर हमारी बैमानी की कमाई गई कहां क्या हम निगल गएं अरे हराम का पैसा कि उन इमानदार लोहों की जैजय कार करो उनी को वोट दो उनी की सरकार बनाओ और लोगतंतर के हाथ मजबूत करो पर वो इमानदार लोग भीक का प्याला लेकर वोट मांगने के लिए तुम्हारे दरवज्जे पर नहीं आएंगे अरे तुम्हें जाना पड़ेगा उनके दरवज्जे पर आपना वोट लेकर और उनसे बिनती करनी पड़ेगी कि हमारा वोट सुईकार करो वो देखिए आपके सामने बाल मुकुन त्रिपाठी खड़े हैं आदी जवाने कल्यान है आप लोगों में यही तो खारावी है कोई बड़ी बड़ी बाते करें मीटी मीटी अच्छी अच्छी बाते करें आप धना धन तालिया बजाना शुरू कर देते हैं सुनकर खुश हो घाल एरामफ्तार वह 62 करो रुपया कहां है है वह 62 करोर हम बैंक में रखा है और यह BRI उस बैंक के लॉक्रों की जावियां अगर लोगों को कुर्सी पर बिटाने का हक आप लोगों के पास है तो उनको कुर्सी से घसीट कर नीचे फैकने का हक भी ताकत भी आप लोगों के पास होनी चाहिए